हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। एनसीईआरटी शिक्षक भर्ती का एक नया एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। बिना परीक्षा के आप यहाँ शिक्षक बन पाएंगे। यहाँ केवल जो है इंटरव्यू रहेगा, कोई फीस नहीं लगेगी एप्लीकेशन के समय। पीआरटी और टीजीटी की पोस्ट रहेगी। पीआरटी में 21,250 पर मंथ सैलरी, टीजीटी में 26,250 पर मंथ सैलरी दी जाएगी। इसके साथ में जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की भी vacancy है, तो इनको 43,000 जो है सैलरी यहाँ पर दी जा रही है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले एनसीईआरटी मेन वेबसाइट पर नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है उसे हम देखने वाले हैं। तो सभी कैंडिडेट जो है ध्यान से देखेंगे। National Council of Education Research and Training की तरफ से 11 जनवरी 2024 को ये एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। यहाँ पर जो है date and time of interview, यानी कि एग्जाम नहीं है, केवल इंटरव्यू रहेगा और इसका समय भी बता दिया गया है, date भी बता दी गई है। 18 जनवरी 2024 को इंटरव्यू रखा गया है टीजीटी इंग्लिश के लिए। नंबर ऑफ vacancy है 2। क्वालिफिकेशन कहा है टीजीटी इंग्लिश के लिए कि ग्रेजुएशन होनी चाहिए, बीएड होनी चाहिए और सीटेट अपर प्राइमरी का क्वालिफाई होना चाहिए। हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम यहाँ पर पढ़ाना रहेगा और उम्र यहाँ पर 35 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर आयु में छूट भी जो है भारत सरकार की तरफ से दी जाएगी। उसके बाद प्राइमरी टीचर्स की vacancy देखें तो नंबर ऑफ vacancy 3 है और 18 जनवरी को ही जो है रहेगा इंटरव्यू। जैसे टीजीटी इंग्लिश के लिए इंटरव्यू जो है वो सुबह 10 बजे रहेगा और प्राइमरी टीचर्स के लिए दोपहर के 12 बजे इंटरव्यू रहेगा 18 जनवरी 2024 को। क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर ट्वेल्थ, डीएलएड, एसटीसी, बीटीसी वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। 50% मार्क्स जो है यहाँ पर होने चाहिए ट्वेल्थ में, साथ में सीटेट प्राइमरी लेवल का आपका क्वालिफाई होना चाहिए। हिंदी और इंग्लिश मीडियम में पढ़ाना यहाँ पर रहेगा और पीआरटी के लिए जो है 30 साल से अधिक उम्र यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। आयु में छूट जो है यहाँ पर लिखा है एससी, एसटी, ओबीसी कैटेगरी को दिया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नियमों के अकॉर्डिंग, ठीक है। जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की एक पोस्ट है और यहाँ भी जो है 18 जनवरी 2024 को 11 बजे रहेगा इंटरव्यू। मास्टर डिग्री जो है हिंदी में होनी चाहिए किसी भी जो है रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी में इंग्लिश के साथ में, ठीक है, एज अ कंपलसरी और इलेक्टिव सब्जेक्ट, या फिर मास्टर डिग्री इंग्लिश में होनी चाहिए और हिंदी जो है वो एक कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में आपने पढ़ा हो। ऑप्शन जो है वो कई दिए गए हैं यहाँ पर। साथ में यहाँ पर जो है सर्टिफिकेट या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए translation from Hindi to English, Hindi से इंग्लिश में ट्रांसलेशन का आपने कोर्स किया है, उसका डिप्लोमा या सर्टिफिकेट यहाँ पर मांगा गया है। साथ में 2 साल का अनुभव सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिस में आपने काम किया हो, ठीक है, ये यहाँ पर जो है मांगा गया है। एज लिमिट जो है वो 30 साल से अधिक जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर के लिए नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पर जो है इसके लिए part time junior Hindi translator के लिए जो है पार्ट टाइम जॉब रहेगी।
vacancy जो है कहाँ से आई है? तो regional institute of education Bhubaneswar, Orissa से ये vacancy है। फिलहाल जो ये vacancy है ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है, जिसमें पीआरटी के टीचर्स को 21,250 पर मंथ, टीजीटी के टीचर्स को 26,250, उसके बाद जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर को 43,000 सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। इंटरव्यू जब भी रहेगा तो आप लोगों को एक घंटा पहले जो है समय पर पहुँच जाना है दिए गए date, ठीक है। जिस दिन आप लोगों का इंटरव्यू रहेगा, जो कि यहाँ पर 18 जनवरी 2024 बताया गया है, तो आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म और अपने डॉक्यूमेंट के साथ में जो है समय पर पहुँच जाना है। और ये जो है दिया गया है यहाँ पर नीचे एप्लीकेशन फॉर्म में। तो सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर आप लोगों को नोटिफिकेशन कहाँ देखने को मिलेगा, news एंड इवेंट। यहाँ पर आप लोगों को 11 जनवरी 2024 का advertisement for conducting walk in interview for PGT, PRT and junior Hindi translator for DM school, ठीक है। तो इस पर क्लिक करना होगा और उसके बाद जो है आप लोगों को ये एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेगा।